तो ये सारा प्रश्न आप देखने के बाद अगर हम, हमें एट क्लास के बच्चे देख रहे हैं, हमें एट क्लास के बच्चे अगर सुन रहे हैं और एट क्लास से इस बार नाइन में जो प्रवेश कर चुके हैं, उनके लिए एक महत्वपूर्ण बात यह है कि नाइन और टेन ये जो दो क्लास है, इसमें इंग्लिश के लिए, स्पेशल इंग्लिश के लिए एक बैच हम स्टार्ट करें जो कि 25 मई से स्टार्ट होगा। स्पेशल बैच केवल और केवल उसमें इंग्लिश पढ़ाया जाएगा। तो इंग्लिश का जो बैच स्टार्ट हो रहा है उसमें केवल और केवल आपको इंग्लिश इंग्लिश का लिटरेचर, इंग्लिश का ग्रामर और जो भी अदर बुक आपका है, सप्लीमेंट्री वगैरह जो भी है, तो उसको आप, आपको सॉल्व करवाया जाएगा। सारा उसका सारा जो है वो क्वेश्चन क्वेश्चन को, स्टोरी को डील करेंगे और बेहतर तरीके से हम लोग इंग्लिश पढ़ने का प्रयास करेंगे। क्योंकि हमारे क्षेत्र में जितने भी सारे बच्चे पढ़ रहे हैं उनसे बात करने बात करने के बाद हमें ऐसा लगा, क्योंकि हमारे क्षेत्र में जो आसपास के गांव के जो बच्चे हैं उन्हें कहीं ना कहीं अंग्रेजी में, इंग्लिश में बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ता है। और दिक्कत का सामना करने के साथ साथ इंग्लिश इंग्लिश जो है वो किसी ना किसी प्रकार से एक रट करके जो है वो पास कर जाते हैं, है ना, रट करके हमारे क्षेत्र के बच्चे पास कर जाते हैं। तो उन बच्चों के लिए एक हम लोग अच्छा सा प्लान किए हुए हैं और 25 मई से हम हम लोग जो है वो अच्छे से स्टार्ट करने वाले हैं इंग्लिश का बैच 25 मई से, ठीक है। तो अगर आप चाहते हैं, आप नाइन क्लास में हैं और, और आप चाहते हैं कि इंग्लिश का बैच हम भी ज्वाइन करें और इंग्लिश अच्छे से पढ़ें, नाइन और टेन दो साल इंग्लिश हम लोग अच्छे से पढ़ें, इंग्लिश का हर स्टोरी अच्छे से पढ़ें, ऑफलाइन में पढ़ें, बेहतर सुविधा के साथ पढ़ें, तो आप जो है वो 25 मई से पहले पहले आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। तब तक के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।